जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग ballarpur industry limited company पर बात करेंगे। देखिए, लगभग 3 माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस डाउन ट्रेंड में है, अर्थात 3 माह से कंपनी का शेयर प्राइस सिर्फ नीचे की तरफ ही जा रहा है। ऐसे में वो लोग जो काफ़ी ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं उनके लिए चिंता की बात है। तो इस वीडियो में इसी चिंता और डर को दूर करने का प्रयास करेंगे, जानेंगे कि आखिर इस कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर कब उठेगा ताकि जो लोग भी फंसे हुए हैं वो बाहर निकल सकें। और साथ में यह भी बताऊंगा कि फ्यूचर ग्रोथ क्या है इस कंपनी का, ताकि अगर कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उन्हें कोई मुसीबत या परेशानी ना हो। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, जो कंपनी है ballarpur industry लिमिटेड, यह पेपर इंडस्ट्री से जुड़ी हुई कंपनी है, अर्थात यह राइटिंग और प्रिंटिंग पेपर का छपाई करती है। तो एक बात होता है कि पेपर बनाने वाली कंपनी कागज बनाती है, तो इसका मतलब डिमांडिंग कंपनी, फ्यूचर में इसका डिमांड रहने वाला है। लेकिन सिर्फ यह एक काफ़ी नहीं है, इसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए बहुत सारी चीज़ों को देखना होता है। तो आइए समझते हैं। मार्केट कैप है 142 करोड़ रुपया, यानी कि एक पेनी स्टॉक है। और शेयर प्राइस देखिए 1 रुपया 10 पैसा है आज के दिन का शेयर प्राइस है। हल्का इसमें तेजी देखने को मिला है, लेकिन अभी भी यह कंसोलिडेटेड रेंज में ही है, उससे बाहर नहीं निकला है। हाई लगा चुका है 3 रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। और देखेंगे यह जनवरी में ही आया था, इसी साल 2022 में इसने अपना 3 रुपये का हाई बनाया था। उसके बाद से शेयर प्राइस कंटिन्यूअस डाउन जा रहा है। और अभी देखेंगे तो यह अपने प्रीवियस जहाँ से मतलब शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था वहाँ पर आ चुका है। नवंबर 2021 में इसका शेयर प्राइस था 1 रुपये 5 पैसा, यहीं से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था, तब जाकर 3 रुपये का हाई बनाया था। और अभी डाउन होकर देखिए लगभग 1 रुपया 10 पैसा के आसपास तक आ चुका है, मतलब जहाँ से उठना शुरू हुआ था वहाँ तक आ चुका है। और अभी कुछ दिनों से इसमें कंसोलिडेटेड रेंज में इसका शेयर प्राइस ट्रेड कर रहा है। कंसोलिडेटेड रेंज कहने का मतलब हुआ एक फिक्स्ड रेंज में इसका शेयर प्राइस घूम रहा है। अब देखिए आगे क्या होगा, जैसे इस कंसोलिडेटेड रेंज से बाहर निकलेगा इसका शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाएगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखिए जब से इसने अपना हाई बनाया है लगभग 3 माह हो चुका, और 3 माह में देखेंगे तो लगभग 50% यह शेयर टूट चुका है, मतलब अपने हाई से लगभग आधा टूट चुका है। और एक साल का रिटर्न भी देखिए लगभग 60% निगेटिव में आ चुका है। और दूसरा बात, इसका RSI आ गया है 26, तो RSI already बहुत नीचे आ गया है और मेरा अनुमान है कि 20 तक आ सकता है अगर और डाउन जाता है तो 20 से नीचे नहीं जाएगा, आप मान के चलिए। तो जब इतना सारी बातें हैं तो शेयर प्राइस कंसोलिडेटेड रेंज से जैसे बाहर निकलेगा ऊपर ही जाएगा। और जब ऊपर जाएगा तो अगर आप फंसे हुए हैं तो तुरंत इसमें से अपना प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, या प्रॉफिट नहीं भी बुक हो तो कम से कम जितना लागत लगाए हैं आप उतना लेकर निकल जाएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा देर ठहरना आपको ज़्यादा नुकसान दे सकता है। दूसरा बात, इस कंपनी का बुक वैल्यू है सिर्फ 51 पैसा। और मैं आपको पिछली वीडियो में भी कई बार बताया हूं कि बुक वैल्यू किसी भी कंपनी का कम से कम 1 रुपया, माने पेनी स्टॉक है तो 1 रुपया होना ही चाहिए। 1 रुपये से कम बुक वैल्यू वाले जो पेनी स्टॉक होते हैं उसमें आप इन्वेस्टमेंट करने से बचिए, क्योंकि सामान्यतः वैसे तो किसी कंपनी का शेयर प्राइस बुक वैल्यू के नीचे नहीं आता है, लेकिन आ भी सकता है, और आ भी सकता है तो कहाँ तक आ सकता है, 50 पैसा से नीचे आ सकता है, तो आपको ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ अच्छी बात इसमें यह देखी जा रही है कि इसका वॉल्यूम जो है इसमें अच्छा खासा इन दिनों क्रिएट हो रहा है। देखिए एक दिन में 90 लाख, 2 दिन में 98 लाख, एक सप्ताह में 1 करोड़ वॉल्यूम। और देखिए एक सप्ताह में 1 करोड़ वॉल्यूम क्रिएट हुआ है और अभी एक दिन में ही 90 लाख वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है, मतलब वॉल्यूम धीरे धीरे इस कंपनी में बढ़ते जा रहा है। तो एक बात होता है कि अब इसमें तेजी आने के आसार दिख रहे हैं, इसलिए अगर आप इसमें फंसे हुए हैं तो तुरंत निकलने का आप अपना तैयारी कर लीजिए। और अगर आप बात कीजिए कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से यह कंपनी कैसी है, तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से जानने के लिए इसका फंडामेंटल देखना होगा। तो आइए समझते हैं। देखिए इस कंपनी का जो ROE है और ROCE दोनों नेगेटिव में है। अगर बेसिक फंडामेंटल को छोड़ भी दें तो ROE और ROCE किसी कंपनी का कम से कम पॉजिटिव में होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि आप जो इक्विटी लगा खरीदें इस कंपनी का उस पर अगर कुछ भी रिटर्न नहीं मिल रहा है साल भर में तो फिर आपका इन्वेस्टमेंट करने से कोई फायदा नहीं है। और समझिए कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ रिटर्न जो 3 साल का होता है वह भी कुछ नहीं है। हालांकि compounding profit growth return penny stock में कुछ खास मायने नहीं रखता, क्योंकि 3 साल तक इसमें कोई ठहरता ही नहीं है। पेनी स्टॉक में तो लोग आते हैं तुरंत पैसा कमाने के लिए, पैसा बनता है चलते बनते हैं। फिर भी यह भी अगर मतलब कुछ होता तो अच्छा होता। इसके अलावा कंपनी के पास देखिए रिजर्व कुछ नहीं है, माइनस में -193 करोड़, यानी कैश पैसा बिल्कुल नहीं है, और कर्जा है 943 करोड़ का। समझिए इस कंपनी का जो मार्केट वैल्यू कैपिटलाइजेशन है 142 करोड़ का है और कर्जा कितना है 943 करोड़ का, मतलब जितने मूल्य की कंपनी उससे अधिक इसके ऊपर कर्जा है। यह भी निगेटिव पॉइंट है, काफ़ी बड़ी निगेटिव पॉइंट है। रेवेन्यू देखिए कंटिन्यूअस डिक्रीज होते जा रहा है, मतलब कंपनी का सेल्स बिल्कुल नहीं हो रहा है, क्वार्टर टू क्वार्टर सेल्स कम होते जा रहा है और पैसा जो रेवेन्यू आता है वो कम होते जा रहा है। प्रॉफिट देखिए, प्रॉफिट तो है ही नहीं, लॉस में -734 करोड़ का लॉस है कंपनी के ऊपर, और यह लॉस देखिए क्वार्टर टू क्वार्टर कंपनी का जो लॉस है बढ़ते जा रहा है, मतलब प्रॉफिट बिल्कुल नहीं हो रहा है। असेट्स है कंपनी के पास 11,006 करोड़ रुपए का, और असेट्स भी देखेंगे तो साल दर साल कंपनी का कम होते जा रहा है, मतलब बहुत बुरा स्थिति है इस कंपनी के फंडामेंटल का। तो फंडामेंटल को देखते हुए तो ये तो कोई सुझाव नहीं देगा कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिए। एक चीज़ जो कुछ अच्छा लगा इसमें वो ये है कि इसका जो होल्डिंग्स पैटर्न है उसमें विदेशी निवेशक भी हैं और जो अपने देश के इंस्टीट्यूशंस होते हैं जिसे DII कहते हैं उनकी हिस्सेदारी भी लगभग 30% के आसपास इसमें है। हालांकि विदेशी निवेशक बहुत कम है, फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर वाले सिर्फ 0.63% ही हैं, लेकिन ये लोग हैं तो ये थोड़ा सा एक पॉजिटिव साइन की तरह है। हालांकि प्रमोटर्स बहुत कम है, 2.08% है और पब्लिक के पास लगभग 67% की हिस्सेदारी है। तो अब अगर ओवरऑल बात करें इस कंपनी में आपको करना क्या है, तो यही करना है कि अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है तो शेयर प्राइस जैसे ही कंसोलिडेटेड रेंज से बाहर निकल ऊपर जाता है तो आप इसमें ज़्यादा मुनाफा कमाने के चक्कर में मत पड़िएगा, तुरंत अपना बोरिया बिस्तर समेट के से बाहर निकल जाइएगा, वरना आप फंस सकते हैं। और जो लोग नया इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए सुझाव रहेगा कि दूसरा पेनी स्टॉक देख लीजिए, अगर आपको पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना है वो इससे ज़्यादा बेहतर रिटर्न आपको दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आई होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।